तो आप जब दूसरों के लिए कर्म करते हैं तब आपको संतोष के साथ-साथ आपको परमात्मा की प्रसन्नता मिलती है। उस परमात्मा की प्रसन्नता के भगवान को दीन बंधु कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वो दीनों का बंधु ज्यादा है, और यदि आप उसके बंधु बनते तो दीन बंधु आपके पीछे आता है, ये भी पक्का है। तो आप सेवा करिए। सेवा के लिए कोई परिस्थिति नहीं चाहिए, सेवा के लिए कोई माहौल नहीं चाहिए। सेवा के लिए हम, मुझे इतना धन मिलेगा फिर मैं सेवा करूंगा, आपकी बहानेबाजी। ये इतना हो जाए फिर मैं किसी की मदद करूंगा, वो बहानेबाजी। आप सेवा नहीं करना जानते। सेवा करने के लिए आपके नज़दीक लोग ऐसे हैं जिसको सेवा की ज़रूरत है, आपकी मदद की आवश्यकता है, वहां जाइए, वो करिए और आप उस संतोष को प्राप्त करेंगे। यही सेवा आपका असली धन है। एक संत के पास हम गए थे, उन्होंने मुझे एक चीज़ कही, मुझे बहुत अच्छी लगी कि લોકોની લાગણીઓ મળવી સૌથી મોટું ધન છે। લોકોની લાગણીઓ મળવી સૌથી મોટું ધન છે। मेरे बहुत दिमाग में फिट हो गया, बिल्कुल सही है। जिसको लोगों का प्यार नहीं मिलता, लोगों का स्नेह नहीं मिलता, जिसने परोपकार करना जाना नहीं, वो तो जिंदगी जीना क्या जानता है, वो तो मरा हुआ है। इसीलिए आप सेवा के लिए तत्पर रहें। ईश्वर ने जो आपको दिया है उससे आप खुले हाथ सेवा करिए। भगवान बनने की आवश्यकता नहीं है। जब आप सेवा करते हो तो भगवान का तत्व आप में विराजता है और आप लोगों के लिए भगवान हो जाते हो। बनने की कोशिश मत करो, बनोगे तो बिगड़ोगे पक्का। जो उदय होता है वो अस्त होता है, जो खिलता है वो कुमलाता है, वो नियम है, याद रखिए। जो धन आता है वो जाता है, आया ना आया, जो उत्पन्न हुआ उसका नाश होना ही है, ये क्रम है। जीवन जिसका उत्पन्न हुआ, जन्म हुआ, वो मृत्यु को प्राप्त होगा ही होगा, निश्चित है। जो फूल खिला है उसे मुरझाना ही है, वो निश्चित है। जो सूर्य उदय हुए हैं उसे अस्त होना है, वो निश्चित है। ऐसे ही जो आप बनने जाओगे तो बिगड़ोगे, वो निश्चित है। आप अपना कर्म इतना सुंदर करो कि आपको बनने की जरूरत नहीं, आप स्वयं से हो जाओगे। और जब वो हो जाओगे तब आपको कोई मिटा नहीं सकेगा।
तो धर्म करने से भगवान से मांगना पड़ता है और कर्म करने से भगवान को देना पड़ता है। पहले मनुष्य बनिए, मनुष्यता पर भरोसा करिए। बाद में कश्मीरी है, बाद में अहमदाबादी है, बाद में दिल्ली वाला है, बाद में अंग्रेज है, पहले मानव है। मानव मानव की मदद नहीं करेगा तो पशु आके करेगा क्या? पशु पक्षी करेंगे तुम्हारी मदद? जब आप ये सोचते हो ना अपना क्या छोड़ना, अपने तो ठीक है ना, सुखी है, वही दुख की आग कल आपके घर में भी आएगी, तब वो कहेगा अपना क्या छोड़ना, कैसा लगेगा तब? हम तो जहाँ जाते हैं कहीं नल मुझे खुला नजर आता है ना, ज़रूर बंद करते हैं। मुझे किसी ने कहा अरे उसके घर का नल खुला है, अपन क्यों बंद करें? मैंने कहा पर धरती में जो जल है वो तो हमारा है ना, धरती में जो जल है अगर इसके वहां खूटा तो हमारे वहां बचेगा क्या? हमारा भी खूटेगा। अपना क्या? तो जब वो आग लगी ना दस घर बाद में, आप बैठे देखते <laughs> उसके घर में आग लगी, चलो अपना क्या, अपने घर में तो नहीं लगी, हाँ नहीं लगी, पर वो दस घर के बाद आपका ही नंबर है भैया। तब वो खड़ा देखेगा, चलो हमारे घर में तो बुझ गई ना, चलो अब इसके घर क्या जाना। इसीलिए एक दूसरे के पूरक बनिए, एक दूसरे की टांग खींचने में, निंदा करने में, उसने ऐसा करा उसने वैसा करा, इस करने में जितना समय जाता है उतना यदि आपका एक दूसरे को मददरूप होने में जाए तो आपकी धरती एक मिनट के लाखवें हिस्से में स्वर्ग में परिवर्तित हो जाएगी।